हलो फ्रेंट आज मैं आप लोगों के साथ राज को चौरी के रिस्पी शेयर करने जा रही हूं और आज मैं आप लोगों के साथ फुली फुली राज को चौरी बनाने का और उसको लंबर टाइम ते प्रीस पी रफने का कुछ टिप्स पी बताऊंगी तो वीडियो को इन तक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुर नहीं हो लिएगा तो चलिए राज को चाट बनाना शुरू करते हैं तो फिरें सबसे पहले हम राज को चाटा लगाएंगे उसके लिए मैंने आधा कप सूजी लिया है और इसमें आधा कप मैदा एड़ कर देंगे और इसके साथ हम इसमें एड़ कर देंगे स्वादन उस्वार नमक और एक चोठाए चोटी चमर बेकिंग सोडा यानि की मीठा सोडा अब इन सभी इनकी रेडियन को पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसकी बाद हम इसमें दो तीन चमर के लगाउग में तेल डाल दे अब हम इसके थोड़ा करके पानी अड़ करेंगे और इसका हम आटा लगा कर लेंगे इसका आटा में बिल्कुल सॉप्ट लगाना है किनकि हमने सुजी का ज्यादा इस्तेमाल किया है और सुजी बहुत ज्यादा पानी सुपती है तो इसका बिल्कुल सॉफ्ट आटा लगा तो दागते हो उससे भी सॉफ लगाना है और यह मैंने इस नागा कर तयार कर लिए है और विल्बिल सॉफ नागा कर तयार किया है अब हम आटे को बोसे तीन मिनट ते की तरह समे ला देंगे और इसके बाद हम इसे धाकर 15-20 मिनट के लिए छोड़ देंगे 15-20 मिनट में तो यह मारी बहुत इच्छे से पुल गई है और आटा मारा थोड़ा सा थूग गया है अम इसको 2-3 मिनट तक इस रस मिला लेंगे इसके बाद हम छोटी चुटी चुटी लोईयों को तोड़ लेंगे और इसको पेड़े की तरह बनातर इसको हम बेलेंगे इसको बेले टेम का इस्तेमाल किया है उसकी वज़े से पूरी चिपाप नहीं ही रही है इसलिए सुखा मैदर लगाए और लगाए मैं बहुत ही आसानी से बेल आ रही है तो इसका आरता बिल्कुल इसी तरह का होना चाहिए और एक पुरी मेंने बेल लिया इसकी मुटाई आप देख सकते है बेल उखना देख सकते पुरी का इसकी में उपर से घर में रहा है और दो पर आग्या है तो इसको पुरी को प्राइब शोच करने को चलते हैं थ़ोड़ा साम अच्छा करने चाहिए थोडा सां आटा डालकर से करेंगे तिल हमारा कितना गर्म शेच एका आटा दालती है पर हम तेल में एक कचौरी डालेंगे, फ्लेम को हम हाई रखेंगे, और जैसे ही कचौरी उपर आजाएगी, इसके बाद हम इसको हलका हलका से फ्रेस करना शुरू कर देंगे, लेकिन जब तक कचौरी उपर नहीं आएगी तब तक हम इसे छेड़ेंगे नहीं, और आप देख तो लो फ्लेम पर इसे हमें फ्राइ करना है, जब तक ही अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो जाएगे, दियान दाएं कचौरी को फ्राइ करने इक लिए जो आप कडाही इस्तिमाल करेंगे, उगहराई वाला होना चाहिए, तैक उसमें कचौरी अच्छे से दीप हो सके, तो बढ़ियां फुली और बिल्कुल क्रिस्पी पचौरी बनकर ते यार देंगे, दूस्तिक कचौरी भी हम सेमें स्टेप को फॉलो करते ही फ्राइ करेंगे, ध्यान देखने के पचौरी डालते हैं, फ्लेम बिल्कुल हाय होना चाहिए, और जैसनी पचौरी उपर आ जाएग कार निकाल लेते हैं, हमारी सारी का जोरी बिल्कुल ठंडी हो गई है, मैंने इसको पंकेक में ते रख दिया था, बहुत ही जादा क्रिशी बने हैं, अब इसना स्टाफिंग रहें हैं, एक जोरी को आप दो दिन तक भी रखी हैं, तब यह बिल्कुल क्रिस्पी रहेंगे, मुंग को पहले गोयल करें नमक दालकर इसके बाद इसकी बाद इस्तिमाल करें, उबला हुआ चाना, चना को मेंने नमक दलकर गोयल कर लिया है, एसके बाद mike को यह जाल क तो कि बूला लें हैं, एक चम़ा चाछ्ञ दया घरा बिल्यांगे, इसके बाद हशी बाद हारी चत एह शुआ हमें ural ऍिम्डी Combina भी की मेखिण डाल देंगी इसके जचाप के बोख के चप हैश्टा इसके फोड़ा सांचनभी जन्हें ईट्षे मेःद डाल देंगी अब फार से Lexati Vyy call तो तचनी को पर यूज इस थोड़ा काको फोड़ा सब के चचप के नाल सकते हैं और इसके बाद इसमें डाल लेंगे अनार के दाने इसके वाद थोड़ी सी सेव नमकीन और यह हमारी बहुत ही ज्यादा स्वार्दिष्ट राजपचोरी बन कर तयार है थोड़ा से इसके उन लाल मुची के बाड़र डाल देगे यदि अब जादा तीका पसंद करते हैं तो मिठी तीके राज पचारी बनकर तयार है आप इसे ज़रूर ट्राय करें और मुझे कमेंट में करता हैं आपके रेस्टी कैसी लगी यदि आपको मेरी आप रेस्टी के संद आई है इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना दिल्कूर न भूलें थैंक्स वर वा